हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव टेस्टबुक Supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि आज हम फिर से करने जा रहे हैं दोस्तों यहाँ पर साइंस पे वार, जहां पर दोस्तों हम लोग करेंगे आज एनिमल किंगडम। दोस्तों आपको पता है यहाँ पर हम लोगों ने एक एक स्टेप करके दोस्तों आगे बढ़ते चले आए हैं। पहले हमने दोस्तों फिजिक्स को ओवर किया था, फिर हम बायोलॉजी पे अब आ चुके हैं और बायोलॉजी में भी दोस्तों हम लोग एंड पर आ चुके हैं। मतलब हमारा 80% दोस्तों जो है आज कंप्लीट हो जाएगा, बस 10% बचा हुआ है, मतलब अब प्लांट किंगडम से बचेगा, उसको हम यहाँ पर जल्दी से जल्दी कंप्लीट करेंगे। फिर उसके बाद दोस्तों हम लोग केमिस्ट्री में बढ़ेंगे और जिससे दोस्तों हमारा साइंस का जो पैकेज है वो कंप्लीट हो जाए, और फिर उसके बाद हम दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों सभी को यहाँ पर भर भर के गुड इवनिंग, राधेश्याम, क्रिश, रवि, रिति, सभी को यहाँ पे गुड इवनिंग। एक बार फटाफट से दोस्तों शेयर कर दीजिए जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सकें। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को स्टार्ट करते हैं, बढ़ेंगे दोस्तों पहली स्लाइड की तरफ, और जहां पर है मोटिवेशनल कोट, हार तो वो सबक है जो आपको बेहतर होने का मौका देगी। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, हार से डरना नहीं है, हार से सीखना है। क्योंकि देखिए लाइफ में दो चीज होती है, या तो जीत होगी या तो हार होगी। जीत गए तो दोस्तों आपका लक्ष्य मिल जाएगा, हार गए तो आपको एक मौका अलग से मिलेगा जिसमें आपको जीत हासिल करनी है, वो भी मेहनत करके। मतलब यहाँ पर हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क करेंगे तो ही हमें हमारी मंजिल मिलेगी। ठीक है, चलिए इसी मोटिवेशनल कोट के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सभी लोग एक बार फटाफट से क्या करेंगे दोस्तों, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे पता चल जाए कि स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब यहाँ पर कुछ पूछ रहे हैं तो फटाफट से एक बार यस कर दीजिए, फिर बढ़ते हैं पहली स्लाइड की तरफ। और दोस्तों आज हम लोग जो ये टॉपिक पढ़ने वाले, ये थोड़ा सा ना अटपटा सा टॉपिक है, लोगों को थोड़ा सा परेशान करता है, लेकिन RRB ALP में दोस्तों इससे क्वेश्चन बहुत आए थे, एग्जाम्पल्स बहुत सारे पूछे गए थे कि बताइए कौन फिशेस का है, कौन मोलस्का का है, कौन आर्थ्रोपोडा का है। ठीक है, ये सारी चीजें यहां पर थी, लेकिन हमें क्या देखना है, एग्जाम्पल पे फोकस करना है। ठीक है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, सिर्फ एग्जाम्पल एग्जाम्पल पे फोकस करना है और हम यहाँ पर बढ़ेंगे। ठीक है, चलिए पहली स्लाइड की तरफ हम लोग आते हैं। यस, आपको भी राधे राधे। तो दोस्तों एनिमल किंगडम आखिर है क्या? ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों the animal kingdom also known as Animalia, इसको दोस्तों एनिमेलिया भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? एनिमेलिया भी कहा जाता है। ठीक है, consist of over a million of species. दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे स्पीसीज कवर होते हैं एनिमल्स के, ये भी आपको याद रखना है। एनिमल किंगडम को हम लोग एनिमेलिया भी कहते हैं। देखिए दोस्तों अगर हम बात यहाँ पे बात करें, टोटल पांच किंगडम थे। ठीक है, कितने थे दोस्तों? पांच किंगडम। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अगर हम बात करें विटेकर जी ने, ठीक है, विटेकर जी ने फाइव क्लासिफिकेशन किंगडम दिया था। ठीक है, उन्होंने फाइव क्लासिफिकेशन किंगडम में दोस्तों अगर हम बात करें तो कौन कौन से दोस्तों, मेनली एक तो मोनेरा है, क्या दोस्तों मोनेरा, ठीक है, दूसरा कौन सा दोस्तों प्रोटिस्टा है, क्या दोस्तों प्रोटिस्टा, ठीक है, तीसरा कौन सा दोस्तों फंगी, क्या दोस्तों फंगी, चौथा कौन सा दोस्तों एनिमेलिया, क्या दोस्तों एनिमेलिया, ठीक है, और पांचवा जो है दोस्तों यह है प्लांटे। ठीक है, हम लोग दोस्तों यहाँ पर क्या करने वाले हैं, एनिमल और प्लांट को कवर करेंगे, ठीक है। तो एनिमल आज हम कर रहे हैं दोस्तों, इसी को एनिमेलिया कहा गया है, ठीक है। ये दोस्तों ये सारे पांच क्लासिफिकेशन किंगडम थे जिनमें से हमने दोस्तों यहाँ पर आज एनिमेलिया शुरू किया है, ठीक है। तो दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे स्पीसीज कवर होते हैं, ठीक है, बहुत सारे स्पीसीज कवर होंगे, ठीक है। Remembering the character of the individual animal is an impossible task and for this reason the need for the classification become the more important. देखिए दोस्तों, अब जब मिलियंस ऑफ यहाँ पर दोस्तों क्या है स्पीसीज है, तो दोस्तों यहाँ पर बड़ा परेशानी वाली चीज होगी कि आप इसको बता कैसे पाओगे कि ये वाला एनिमल जो है ये इसमें बिलोंग करता है, ये वाला एनिमल इसमें, तो इनका क्लासिफिकेशन करना जरूरी है, ठीक है। तो एनिमल किंगडम को भी फिर क्लासीफाई किया है। वैसे तो दोस्तों क्लासिफिकेशन पांच में है, लेकिन एनिमल किंगडम को भी फिर क्लासीफाई किया गया है, उसके बारे में हम देखेंगे। और क्लासिफिकेशन दोस्तों इसलिए किया गया है जिससे दोस्तों अलग अलग स्पीसीज को पता लगा जा सके कि कौन सी स्पीसीज किसको बिलोंग करती है, ठीक है। This classification also helps in assigning a systematic position to newly described or discovered species. मान लीजिए कोई दोस्तों अभी स्पीसीज नहीं पता है, ठीक है, जैसे ही हम किसी स्पीसीज को दोस्तों साइंटिस्ट खोज करता है, कोई एक अचानक से नई स्पीसीज मिली, तो कैसे आप कहोगे कि ये आ, इसमें आना चाहिए, क्या बोलते हैं मोलस्का में आना चाहिए, या फिर कैसे कहोगे कि एनिलीडा में आना चाहिए, कैसे कहोगे ऑर्थोपोडा में। तो दोस्तों क्या किया ना, ग्रुप ऑफ स्पीसीज को लिया गया, उनके दोस्तों क्या किए गए, कैरेक्टर्स देखे गए, फीचर्स देखे गए। फॉर एग्जांपल कि भाई किसी आ, दोस्तों कीड़े के क्या है दोस्तों, टांगे जो है जुड़ी हुई हैं, जॉइंटेड लेग्स है, ठीक है। किसी में दोस्तों क्या है, हार्ट चैम्बर जो है दोस्तों, या फिर जो फ्लो ऑफ ब्लड है वो दोस्तों ओपन है, मतलब क्लोज नहीं है, उसमें नली नहीं है, ओपन फ्लो होता है ब्लड, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों स्टडी की गई। अब जो भी दोस्तों स्पीसीज मिलेगा, अगर जिसके साथ उसके कैरेक्टर्स मिलेंगे उसको उस कैटेगरी में डाल दिया जाएगा, इसलिए क्लासिफिकेशन जरूरी है, ठीक है। ये तो बात हो गई थोड़ी थोड़ी सी थ्योरी वाली। अब दोस्तों यहाँ पर बेसिक क्लासिफिकेशन है क्या, तो दोस्तों यहाँ पे चार चीजों या फिर पांच चीजों की कुछ ऐसे बेसिस है जिनके दोस्तों बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया जाता है। कौन कौन सा है वो हम देखते हैं। Despite the differences in the form of different animals and structure, there are fundamental features common to various individuals and those features are. दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे ऐसे स्पीसीज होंगे, उनमें डिफरेंस भी होंगे, लेकिन कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं दोस्तों जो डिफरेंस यहाँ पर हम चेक करते हैं सो that कि उनको हम लोग क्या कर सकें दोस्तों, अलग अलग कैटेगरी में रख सकते हैं। तो सबसे पहले आता है कि अरेंजमेंट ऑफ सेल, उसमें सेल का अरेंजमेंट कैसा है, ठीक है, अरेंजमेंट ऑफ सेल कैसा है। The animals in which cells are arrange in two two embryonic layer, external ectoderm and internal ectoderm are called diploblastic. क्या दोस्तों डाइप्लोब्लास्टिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों, डाइप्लोब्लास्टिक। किसको कहा जाता है, जिसमें दोस्तों सेल अरेंज होते हैं टू एम्ब्रियोनिक लेयर में या एक्सटर्नल एक्टोडर्म में या इंटरनल, कहीं पे भी दोस्तों, बाहरिक या फिर आंतरिक, कहीं पे भी दोस्तों यहां पर क्या होगा, टू लेयर्ड जो सेल होंगे वो अरेंज होंगे, तो उसको हम क्या कहेंगे, डाई। डाई मतलब होता है दो, दो याद रखिएगा, डाई मतलब दो, डायप्लोब्लास्टिक कहेंगे। क्या कहेंगे, डायप्लोब्लास्टिक। एग्जाम्पल के तौर पे दोस्तों पोरीफेरा, पोरीफेरा इसका एग्जाम्पल है, और नाइडेरिया, ठीक है, याद रहेगा। अरेंजमेंट ऑफ अगर सेल है दोस्तों, उसको दोस्तों क्या किया गया है, दो लेयर एम्ब्रियोनिक लेयर में रखा गया, चाहे एक्सटर्नल एक्सटर्न एक्सटोडर्म हो या फिर इंटरनल एक्टोडर्म हो, उसको हम क्या कहेंगे, डायप्लोब्लास्टिक कहेंगे, ठीक है।
अब देखिए बॉडी की सिमेट्री, बॉडी किस तरीके की दोस्तों उसकी है, ठीक है। तो बॉडी सिमेट्री की अगर बात करें, सिमेट्री एंड असिमेट्री दो तरह की दोस्तों बॉडी होती है, एक तो सिमेट्री होगी या असिमेट्री होगी, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पे सिमेट्री हुई तो radial symmetry and bilateral symmetry. अब देखिए दोस्तों, मान लीजिए कोई मेरा हाथ दोस्तों ये है, ठीक है, सिमिलरली ये भी हाथ है, तो मतलब क्या है, सिमेट्री है, ठीक है। कैसी सिमेट्री है दोस्तों ये दूसरों कैसे दोस्तों, रेडियल है या बायलेटरल है। तो दोस्तों ऐसा होता है कि कई बार आप कई जानवरों को देखोगे तो उनके लेफ्ट वाला पार्ट और राइट वाला पार्ट अलग अलग होता है, ठीक है। कुछ का देखोगे ऊपर वाला पार्ट और पीछे वाला पार्ट अलग होगा, नीचे वाला पार्ट, ठीक है। तो इसका मतलब उसके बेसिस पे भी डिफ्रेंशिएट किया जाएगा सिमेट्री के बेसिस पे, ठीक है। अब दोस्तों एक होता है nature of coelom. The body cavity which is lined by the mesoderm is called coelom. Animal possessing coelom are called coelomate. दोस्तों जिसमें भी कोएलम पाया जाएगा वो कोएलोमेट कहलाएंगे। फॉर एग्जांपल एनिलीडा, कॉर्टेडेट्स और मोलस्का, ये दोस्तों एग्जांपल है कोएलोमेट के। कौन कौन है? एनिलीडा, ध्यान से देखिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। क्लोरोडेट्स एंड मोलस्का, ये दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है दोस्तों, ये याद रखें क्योंकि एग्जाम्पल यहां से पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। ये लास्ट टाइम आरआरबी में पूछे गए थे एनिमल और प्लांट किंगडम, एनिमल और प्लांट किंगडम ने रुला दिया था लोगों को, ठीक है। बायो की बात अगर मैं करता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो ये बेसिस है जिसके बेसिस पे दोस्तों यहाँ पे स्पीसीज को डिफरेंशिएट किया जाता है, फिर उनको दोस्तों अलग अलग कैटेगरीज में रखा जाता है। अब सबसे पहले आता है कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। तो पोरीफेरा के कैरेक्टरिस्टिक्स हम देखेंगे, क्योंकि देखिए हर एक के दोस्तों अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले पोरीफेरा को पकड़ते हैं और उसमें दोस्तों क्या क्या पाया जाता है, क्या कैरेक्टर देखने को मिलते हैं वो हम देखते हैं। तो दोस्तों पोरीफेरा में अगर हम बात करें दोस्तों, इसमें पोर्स होते हैं, पोर्स मतलब छेद होते हैं, पोर्स बियरर्स होते हैं, ठीक है। Simplest multicellular, multicellular aquatic animal, मतलब ये दोस्तों बहुत सारे, एक ऐसा नहीं है कि यूनिसेलुलर है, जैसे अमीबा कैसा है यूनिसेलुलर है, लेकिन पोरीफेरा कैसा है मल्टीसेलुलर है, और कहां पे पाया जाएगा ये दोस्तों पानी में, एक्वेटिक एनिमल है। Aquatic animal mostly found in sea, समुद्र में पाया जाएगा। Only those belongs to the family of Strongylidae, ठीक है, live in the fresh water, ठीक है दोस्तों। ये किसमें पाए जाते हैं, ताजे पानी झील होती है उनमें पाया जाएगा दोस्तों। यहाँ पे अगर हम बात करें आ, कुछ खारे पानी में भी पाए जाते हैं, सी में पाया जाता है, सी का पानी थोड़ा खारा होता है, ठीक है। Body is not differentiated in tissue, दोस्तों टिश्यू में ज्यादा डिफरेंशिएट आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है दोस्तों। Spongocoel a hollow tube present in their body. अब स्पॉन्जोकॉल क्या होता है दोस्तों, पोरीफेरा में दोस्तों जो पोर्स होते हैं ना, हॉलो ट्यूब्स होती हैं, ठीक है। मैं अभी दोस्तों इसका डायग्राम भी दिखाऊंगा। हॉलो ट्यूब्स होती है उनको क्या कहा जाता है, स्पॉन्जोकॉल कहा जाता है। मैं आपको डायग्राम एक बार दिखा देता हूं। ये देखिए दोस्तों, ये हॉलो आपको दिख रहा है स्पॉन्जोकॉल, ये देखिए, ये दोस्तों यहाँ पे ऊपर होल सा दिख रहा है, ठीक है, लेकिन इधर से लेयर हटा दी, देखिए पूरा हॉलो है, खाली है ये। इसको क्या कहते हैं दोस्तों, स्पॉन्जोकॉल कहते हैं। क्या दोस्तों, स्पॉन्जोकॉल कहते हैं, ठीक है। अब सेकंड आता है कि सर ओस्टिया किसे कहा जाता है, ओस्टिया। तो many small pores present in their body from which water enters into the body is known as ostia. दोस्तों ऑस्टिया वो पार्ट है दोस्तों जहां पे बहुत सारे छेद होते हैं जिसके थ्रू दोस्तों पानी क्या है दोस्तों बॉडी के अंदर आता है, उसको हम कहते हैं ऑस्टिया, ठीक है। ऑस्टिया दोस्तों आपको डायग्राम में यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे ऑस्कोलम है, ठीक है, ये है ऑस्टियम, ये देखिए ऑस्टियम, छोटे छोटे दोस्तों बहुत सारे डॉट डॉट दिख रहे हैं, ये है ऑस्टियम, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए ये तो दोस्तों हमने बात कर ली ऑस्टियम की।
अब ऑस्कुलम, ऑस्कुलम क्या है? A single large opening located at the top of their body is the exit of our water. जहां से दोस्तों पानी जो है बॉडी से बाहर निकलता है, एक बहुत ही बड़ा ओपन होता है, उसको हम कहते हैं और यहाँ पे ऑस्कुलम। ऑस्कुलम देखिए दोस्तों ये है ऑस्कुलम, ठीक है। ये जो हॉलो है उसको बोलते हैं स्पॉन्जोकोल, और दोस्तों जहां पे जो बहुत सारे डॉट दिख रहे हैं इसको कहते हैं ऑस्टियम, ठीक है। अब दोस्तों आपसे पूछा जाएगा ल्यूकोसोलेनिया ये किसका पार्ट दोस्तों, किसका एग्जाम्पल है, तो पोरीफेरा का है। किसका दोस्तों? पोरीफेरा का है, ठीक है। कुछ यहां पर एग्जाम्पल भी अभी हम देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, canal system consist of ostia. अब देखिए कैनाल सिस्टम आपको यहाँ पे दिख रहा है, कैनाल सिस्टम, कैनाल सिस्टम किससे किसके बना हुआ है दोस्तों? एक तो ऑस्कोलम से बना होगा और किससे बना होगा यहाँ पे ऑस्टियम, ऑस्कोलम और ऑस्टियम। ऑस्कोलम दोस्तों ऊपर वाला पार्ट, ऑस्टियम जो हॉलो वाला पार्ट है, इन दोनों को मिला के बना कैनाल। क्या बना दोस्तों? कैनाल। ध्यान से देखिएगा, ठीक है, जिससे एक भी चीज छूटे ना। अगर आपको कोई भी डाउट होता है दोस्तों तो पूछते भी चलिएगा, मैं आपको फिगर के थ्रू बताता चल रहा हूं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, and is unique to this phylum, water circulation is seen in their body. दोस्तों ऑब्वियस सी बात है, इनकी बॉडी में दोस्तों वाटर सर्कुलेशन देखने को मिलता है। एग्जाम्पल के तौर पर स्पॉन्जिला, ठीक है, स्पॉन्जिला आपको दोस्तों इसका एग्जाम्पल है, ये देख लीजिए दोस्तों स्पॉन्जिया, ठीक है, स्पॉन्जिया इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। और क्या दोस्तों, you you Spongia, you Spongia भी है, ठीक है, और साइकॉन और साइफा, क्या दोस्तों साइकॉन और साइफा, यहाँ पे दोस्तों साइफा आपको देखने को मिल रहा है, साइफा कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है। तो ये दोस्तों कुछ दोस्तों एग्जाम्पल है, ये ध्यान रखिएगा, एग्जाम्पल आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि पूछ लेंगे साइफा किसका एग्जाम्पल है, ठीक है, या फिर पूछ लेंगे दोस्तों साइकॉन किसका एग्जाम्पल है या स्पॉन्जिया किसका एग्जाम्पल है, तो आपको बताना पड़ेगा दोस्तों ये पोरीफेरा का एग्जाम्पल है। किसका दोस्तों? पोरीफेरा का है, ठीक है, इस तरीके से आप बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले उस पर। अब देखो यहाँ पे नाइडेरिया, नाइडेरिया कैसे होते हैं दोस्तों? ये सेक लाइक एनिमल्स होते हैं। सेक मतलब दोस्तों बोरी, बोरी जैसे दोस्तों आपने कई बार देखा होगा कि गेहूं की बोरियां होती हैं, शक्कर की बोरियां, तो सेक मतलब होता है बोरी, ठीक है, या थैला, थैले जैसा होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अभी दोस्तों डायप्लोब्लास्टिक, डायप्लोब्लास्टिक अभी हमने देखा था दोस्तों, डायप्लोब्लास्टिक किसे कहा गया था? डायप्लोब्लास्टिक उसे कहा गया था जहां पर डबल लेयर दोस्तों क्या होगा, एक्सटर्नल एंड एक्सटर्नल पे सेल मौजूद होंगे या इंटरनल पे, उसको कहेंगे डायप्लोब्लास्टिक, ठीक है। अब multi cellular animals with tissue grade of body organisation, दोस्तों इसमें मल्टी सेलुलर और दोस्तों आपको डायप्लोब्लास्टिक देखने को मिलता है। Digestion takes place in the coelenteron, दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें नाइडेरिया का, डाइजेशन कहाँ पे देखने को मिलता है, तो कोलेंट्रॉन में देखने को मिलता है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसका पाचन जो है दोस्तों वो आपको कहाँ पे मिलेगा, कोलेंट्रॉन में देखने को मिलेगा। A gastrovascular cavity formed by two layered body was that is epidermis and the gastrodermis। दोस्तों दो लेयर इसमें फॉर्म होती है, एक होता है एपिडर्मिस, एक होता है गैस्ट्रोडर्मिस, जो कि दोस्तों पाचन में हेल्प करते हैं। पाचन जो होता है कोलेंट्रॉन में होता है, ठीक है। This cavity opens by a mouth at one end only. एक दोस्तों सिरे से क्या होता है इसका दोस्तों ओपनिंग होती है जिसको माउथ कहते हैं, ठीक है, जिसके थ्रू वो दोस्तों क्या करेगा दोस्तों फूड इंटेक करेगा और डाइजेशन प्रोसेस चलेगी कहां पे, कोलेंट्रॉन पे, ठीक है। चलिए, respiratory, circulatory and excretory organs are not present. अब देख लीजिए दोस्तों, ना ही इसमें श्वसन तंत्र है, ठीक है, ना ही इसमें दोस्तों आ, क्या बोलते हैं एक्सक्रीटरी वाला पार्ट है, ना ही सर्कुलेटरी वाला पार्ट है।
इसमें सिर्फ और सिर्फ कौन सा दोस्तों डाइजेशन वाला पार्ट देखने को मिल रहा है, ना ही रेस्पिरेशन देखने को मिल रहा है, ना ही सर्कुलेटरी, ना ही एक्सक्रीटरी, ये याद रखिएगा नॉट प्रेजेंट लिखा हुआ है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इनमें दोस्तों ये एब्सेंट होगा। अब आपको क्वेश्चन क्या दिया जाएगा, ऐसा कौन सा एनिमल है जिसमें आपको ना ही सर्कुलेटरी, ना ही रेस्पिरेटरी और ना ही एक्सक्रीटरी सिस्टम देखने को मिलता है, तो दोस्तों वो एग्जाम्पल हो जाएगा नाइडेरिया का। किसका दोस्तों, नाइडेरिया का एग्जाम्पल होगा, ठीक है। अब एग्जाम्पल कौन कौन सा है दोस्तों, हाइड्रा, हाइड्रा एग्जाम्पल है, ओबलिया, ठीक है, ओरेलिया, पिनोलेटा और कोरेलियम फाइसेलिस। दोस्तों ये सारे के सारे क्या है, एग्जाम्पल हैं। मिलीपोरा, मैट्रीडियम, ठीक है, इनके दोस्तों अलग अलग नाम भी है दोस्तों, जैसे ऑरेलिया को जेलीफिश भी कहते हैं, पेनुलेटा को दोस्तों सी पेन, कोरेलियम को रेड कोरल, फाइसेलिस को Portuguese man of war, Millepora को कोरल और मैट्रीडियम को सी एनेमोन कहते हैं, ठीक है। ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। यहां से दो पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट निकल कर आए। एक तो निकल कर आया कि पाचन भी ये कहां पर होता है, डाइजेशन वो होता है कोलेंट्रॉन में, ठीक है। दूसरा क्या निकल कर आया दोस्तों कि यहां पर आपको ना ही रेस्पिरेटरी, ना ही सर्कुलेटरी, ना ही एक्सक्रीटरी सिस्टम देखने को मिलेगी, मतलब ये पॉइंट दोस्तों इंपॉर्टेंट हो गया। तीसरा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दोस्तों ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल पे, मतलब अगले स्लाइड पे। लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों नाइडेरिया का कुछ डायग्राम है आपके सामने, नाइडेरिया का आप दोस्तों यहां पर देख सकते हो, ठीक है। जैसे एडमेंसिया यहां पर एक है, ठीक है, नाइडोब्लास्ट है दोस्तों, यहां पे नाइडोब्लास्ट का एक डायग्राम है और ऑरेलिया का है, किसका दोस्तों, ऑरेलिया का, ठीक है। कुछ अजीबो गरीब दोस्तों डायग्राम आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नाइडेरिया के बाद। लेकिन दोस्तों आपको सभी को मैं बता देना चाहता हूं, जितने भी लोग दोस्तों एएलपी और टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पे अलग अलग कोचिंग पे तैयारी करने की जरूरत नहीं, क्योंकि टेक्स्ट बुक लेकर आया सुपर कोचिंग, जहां पे दोस्तों आपको इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट के फैकल्टी आपको पढ़ाते हैं। साथ में दोस्तों आपके हर एक डाउट को क्लियर किया जाता है थ्रू डेली लाइव क्लासेस, और यहाँ पे आपके प्रैक्टिस के लिए अब मॉक टेस्ट अवेलेबल है और रिवीजन के लिए स्टडी नोट्स जो कि पीडीएफ के फॉर्म में है, कभी भी आप उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों के दोस्तों कंटेंट आपको मिल जाएंगे, जिससे आप तैयारी कर पाओगे। यहाँ पे सौ से ज्यादा दोस्तों स्टडी नोट्स अवेलेबल है, पांच सौ से ज्यादा मास्टर क्लास, नौ से ज्यादा कोर्सेज हैं और साढ़े चार सौ से भी ज्यादा टेस्ट सीरीज है, ठीक है। इसको कैसे एनरोल करना है दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि बहुत से लोग पूछ भी रहे थे। तो सिंपली आप क्या करेंगे दोस्तों, आप चले आएंगे यूट्यूब पे। कहां पे दोस्तों, यूट्यूब पे। तो यूट्यूब पे चलते हैं दोस्तों। यूट्यूब पे जाने के बाद दोस्तों टेस्टबुक सुपर कोचिंग चैनल पे चले आएंगे। किस पे दोस्तों, टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे जाएंगे। टेस्टबुक सुपर कोचिंग में देखिए दोस्तों यहाँ पे चैनल का ऑप्शन है, इसको आप क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर super coaching AE JE by Testbook, ठीक है। क्या है दोस्तों, super coaching AE JE by Testbook आपको यहाँ पर मिलेगा। इसको क्लिक करेंगे, इसको क्लिक करते दोस्तों आप चैनल में चले आएंगे, ठीक है।
ये लाइव क्लास चल रही है, ठीक है, लाइव क्लास को क्लिक करते हैं और नीचे की तरफ आते हैं दोस्तों, जिन्होंने लाइक नहीं किया सबसे पहले क्या करेंगे, लाइक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जैसे ही आप ओपन करोगे आपको दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है बाय AE JE, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने जो है डिटेल्स सारी आ जाएंगी, ठीक है। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो दोस्तों, आप यहाँ पे Supercoaching पे जाके दोस्तों उसके क्लिक करके देख सकते हो दोस्तों। आपको जो भी एसएससी है, एसएससी रेलवे बैंकिंग है, बैंकिंग है, रेलवे का है दोस्तों, Railway ALP टेक्नीशियन, इसको क्लिक कर लीजिए Railway ALP टेक्नीशियन को। यहाँ पे देखिए दोस्तों पूरा आपके सामने ओपन हो गया, ये सारे फैकल्टीज आपको वहां पर पढ़ाएंगे। इनकी दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हो, डेमो क्लासेस भी देख सकते हो। अब जैसे इनके डेमो क्लासेस देखने सर के, तो आप डेमो क्लासेस यहाँ पर देख लोगे, ठीक है। अभी यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे डेमो क्लासेस ये आपके लिए अवेलेबल होगा, लेकिन आपको अपनी आईडी से लॉगिन करना होगा। ये फ्री ऑफ है दोस्तों, फ्री वीडियो है, ठीक है, इसको आप चेक कर सकते हो। लेकिन अभी यहाँ पे नंबर नहीं डाला तो इसलिए हम नहीं देख पा रहे। जैसे आप नंबर डालोगे आप देख पाओगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अभी आपने क्या किया, आपने एएलपी टेक्नीशियन का दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट किया कोर्स, ठीक है। अब उस पर क्या करना है, एएलपी टेक्नीशियन को जैसे सिलेक्ट किया, यहाँ पे ज्वाइन RRB ALP है, इसको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। जैसे ही ज्वाइन करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक अप्लाई कूपन कोड का दोस्तों यहाँ पर आएगा ऑप्शन राइट हैंड साइड पे, उसमें दोस्तों अप्लाई करना है Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप उसको अप्लाई करोगे आपको वहां पर डिस्काउंट मिल जाएगा और आप तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। चलिए तो फिर आगे बढ़ते दोस्तों इसी स्लाइड के साथ, ठीक है। अगला स्लाइड दोस्तों आपके सामने ये रहा। अब दोस्तों यहां पर क्या बताया गया प्लेटी हेलमिन्थेसिस के बारे में, जिसको हम लोग फ्लैट वॉर्म भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, फ्लैट वॉर्म। आपसे पूछा भी जाता है flat worm is the example of, या flat worm is known as, तो प्लेटी हेलमिन्थेसिस बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्लेटी हेलमिन्थेसिस, ठीक है। कैसे होते हैं दोस्तों, ये छोटे से होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, फ्लैटेंड होते हैं, फ्लैट मतलब चिपटे होते हैं, अनसेगमेंटेड मतलब दो पार्ट में नहीं होते, अनसेगमेंटेड होते हैं, ठीक है, एक ही पार्ट में होंगे, सेगमेंट नहीं होगा उनका, ठीक है। ट्राइपोब्लास्टिक, देखिए दोस्तों डाइपोब्लास्टिक हमने किसको कहा था, डबल लेयर। ट्राइपोब्लास्टिक में क्या होगा, तीन लेयर होगा, ठीक है, ट्राई मतलब तीन, थ्री लेयर, ठीक है, ये याद रखिएगा। Worms do not have any body cavity, ठीक है, नोन एज फ्लैट वॉर्म्स, इनको फ्लैट वॉर्म्स कहते हैं, ठीक है, because these are bilaterally symmetrical which dorsoventrally flattened body, इनकी दोस्तों चिपटी बॉडी होती है, चिपटी बॉडी होती है, ठीक है। Incomplete digestion system is found, इनमें दोस्तों कंप्लीट डाइजेशन नहीं होता है, इनकम्प्लीट डाइजेशन इनमें देखा जाता है, ठीक है, with no circulatory respiratory and skeleton. देखिए दोस्तों इसके अंदर स्केलेटन भी नहीं होगा। दोस्तों अभी हमने देखा नाइडेरिया में तो कम से कम स्केलेटन सिस्टम देखने को मिल रहा था, डाइजेस्टिव सिस्टम देखने को मिल रहा था। इसमें दोस्तों एक तो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, ठीक है, दूसरी बात दोस्तों ना ही इसमें सर्कुलेटरी है, ना ही रेस्पिरेटरी है, ना ही स्केलेटन है। इसका डायग्राम आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे टेप वॉर्म, दोस्तों टेप वॉर्म इसका एग्जाम्पल है किसका, प्लेटी हेलमिन्थेसिस का। क्या है दोस्तों, टेप वॉर्म, मैं यहाँ पे लिख देता हूं टेप वॉर्म, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल जो है दोस्तों यह है लीवर फ्लूक। क्या दोस्तों, लीवर फ्लूक है, ये इसके एग्जाम्पल है किसके दोस्तों, ये है प्लेटी हेलमिन्थेसिस के एग्जाम्पल, ठीक है। चलें आगे, ठीक है।
चलिए अगला दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पर दिया गया है एस्केलेमेंथेसिस, ठीक है, उसको हम कहते थे प्लेटीहेलमिन्थेसिस फ्लैट वॉर्म, एस्केलेमेंथेसिस को कहते हैं राउंड वॉर्म। क्या कहते हैं दोस्तों? राउंड वॉर्म, ठीक है। आपसे एग्जाम में क्या पूछेंगे दोस्तों कि विच राउंड वॉर्म किसे कहा जाता है, तो आपको ऑप्शन में देंगे प्लेटीहेलमिन्थेसिस, एस्केलेमेंथेसिस, नाइडेरिया, पोरीफेरा, एनिमेलिया, ऐसे करके आपको दोस्तों ऑप्शन देंगे, ठीक है। लेकिन आपको क्या लगाना है टिक, वहां पे एस्केलेमेंथेसिस करेक्ट आंसर हो जाएगा, टिक लगा दीजिएगा, ठीक है। इस तरीके का सवाल आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों इनकी बॉडी पार्ट कैसे होती है दोस्तों? दोस्तों ये मोस्टली एक्वेटिक होते हैं, मतलब पानी में रहते हैं, फ्री लिविंग और पैरासिटिक होते हैं, ठीक है। चलिए बॉडी सिलेंडर होती है, मतलब यहाँ पे दोस्तों सिलेंडर आपने देखा होगा, सिलेंडर शेप का होता है, मतलब कुछ इस प्रकार का होगा इनकी बॉडी, जैसे स्नेक वगैरह की बॉडी होती है उस टाइप की, है ना। और दोस्तों यहाँ पर अनसेगमेंटेड ये भी होते हैं, फ्लैट और cylindrical, triblastic and bilateral symmetrical होते हैं। Organ system, grade body organisation is found, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है डाइजेस्टिव सिस्टम is completed है। इसमें दोस्तों डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, जबकि दोस्तों प्लेटीहेलमिन्थेसिस में क्या था दोस्तों, इनकम्प्लीट डाइजेशन था, ठीक है। बट नो सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी सिस्टम फाउंड, इसमें भी दोस्तों सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं फाउंड होता है। दूसरा क्या इंपॉर्टेंट है दोस्तों हमारे लिए एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, एंसिलोस्टोमा, ठीक है, एस्केरिसिस, ठीक है, और वुचेरिया। अब इसी को क्या कहा जाता है, हुकवॉर्म कहते हैं, राउंड वॉर्म कहते हैं और फाइलेरियल वॉर्म कहते हैं। तो दोस्तों आपको ये नाम याद रखना है, हुक वॉर्म, राउंड वॉर्म और फाइलेरियल वॉर्म। दोस्तों मोस्ट ऑफ द एग्जाम में आपको यही नाम देखने को मिलेंगे। हो सकता है दोस्तों कि भाई एग्जामिनर का मूड एकदम वो हो भयानक वाला कि भाई अब बच्चे को टफ ही देना है, तो वो ये वाले नाम देगा दोस्तों, एंसिलोस्टोमा, एस्केरिसिस या फिर दोस्तों विचेरिया, यहाँ पर ये देखे देने को वो बोलेगा, ठीक है। अदरवाइज आपको ये देखने को मिलेंगे। तो ये एग्जाम्पल याद रखिएगा। फिगर आपके सामने दोस्तों ये है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मेल आप एस्केलेमेंथेसिस देख सकते हो जो है राउंड वॉर्म, ठीक है, ये राउंड वॉर्म का एग्जाम्पल है दोस्तों मेल वाला, और ये फीमेल है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का फिगर देखने को मिलता है। चलें आगे, चलिए science, physics, biology and chemistry में मार्क्स वेटेज क्या होता है? देखिए तो टोटल तो 20 मार्क्स का होता है, ठीक है। 75 क्वेश्चन होते हैं, 75 दोस्तों फर्स्ट सीबीटी में 75 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से साइंस जो है, साइंस ये दोस्तों 20 नंबर की आती है, साइंस जो है 20 नंबर की आती है 75 में से 10 नंबर आती है जनरल अवेयरनेस, जिसमें दोस्तों आपको करंट अफेयर जीके वाला पार्ट देखने को मिलता है। अब दोस्तों इसमें भी ये डिपेंड मतलब पहले से दोस्तों डिसाइड नहीं रहता है कि भाई किसका कितना पार्ट होगा। मान लीजिए किसी के में बायो बहुत ज्यादा आ जाएगी, किसी में फिजिक्स ज्यादा आ जाएगी, किसी में केमिस्ट्री, तो इसमें कोई ऐसा वेटेज नहीं है, ठीक है। लेकिन लास्ट टाइम जो पूछा गया था दोस्तों, तो फिजिक्स और बायो का ज्यादा वेटेज था, केमिस्ट्री का थोड़ा कम वेटेज था। तो ऐसा नहीं है कि लेकिन केमिस्ट्री नहीं पूछी जाएगी, हो सकता है इस बार केमिस्ट्री ज्यादा पूछ ले, तो करना पूरा है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे क्रिश पूछ रहे थे, तो क्रिश आई गेस आपका क्लियर होगा आप डाउट, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर अब एनिलीडा देखते हैं। क्या दोस्तों एनिलीडा, एनिलीडा क्या होता है दोस्तों? Elongated bilaterally symmetrical and triploblastic body and show metamerism, ठीक है दोस्तों। इसमें कैसा होगा दोस्तों? खिंचा हुआ होगा, एलोंगेटेड मतलब खिंचा हुआ, बायलैटरल मतलब दो पार्ट में दिखने वाला, सिमेट्रिकल मतलब सेम, ठीक है, ट्रायोब्लास्टिक मतलब तीन लेयर वाला, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पर डायग्राम आपको दिख रहा है एनिलीडा का, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर haemoglobin is not present in the RBC while it dissolve in the plasma. दोस्तों इनके जो बॉडी दोस्तों आरबीसी में हीमोग्लोबिन प्रेजेंट नहीं होता है, और जबकि ये डायरेक्टली डिसॉल्व होता है किसमें? प्लाज्मा में, ठीक है। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम आपको इसमें देखने को मिलता है। क्या दोस्तों? Closed circulatory system is present, important है दोस्तों, ठीक है। And nephridia act as an excretory organ. दोस्तों इनके अंदर एक पार्ट होता है नाइफ्रीडेरिया, और वो दोस्तों किसका काम करता है? एक्सक्रीटरी सिस्टम का यहाँ पे काम करता है, ठीक है। Larva when present in the trochophore, यहाँ पे trochophore regeneration is common. Example क्या है? नेरिस, ठीक है, जिसको पेरेथेमा जिसको हम अर्थवॉर्म कहते हैं, या फिर हिरुंदिनेरिया, ठीक है। यहाँ पे अर्थवॉर्म किसका एग्जाम्पल है दोस्तों? एनिलीडा का है। आप डायग्राम यहाँ पर देख सकते हैं नेरिस का, ठीक है, यहाँ पर आपके सामने है। नेरिस को ही दोस्तों क्या कहा गया है यहाँ पर? अर्थवॉर्म कहा गया है। क्या दोस्तों? अर्थवॉर्म कहा गया है। तो आप यहाँ पर देख पाओगे अर्थवॉर्म की बॉडी आपने देखी भी होगी, है ना, केचुए की बॉडी। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले स्लाइड की तरफ। ये तो एनिलीडा बात हो गई। ऑर्थोपोडा, ऑर्थोपोडा बहुत ज्यादा एग्जाम दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है। क्यों? सबसे बड़ा दोस्तों अगर कोई फाइलम है स्पीसीज का तो दोस्तों वो है ऑर्थोपोडा, ठीक है, सबसे बड़ा ऑर्थोपोडा, क्योंकि सारे दोस्तों इंसेक्ट इसी में आते हैं, सारे इंसेक्ट इसी में आते हैं ना। तो largest number of species are belonging to the this phylum. दोस्तों इस फाइलम में सबसे ज्यादा जो है स्पीसीज बिलोंग करते हैं, इसलिए दोस्तों ऑर्थोपोडा लार्जेस्ट फाइलम है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, लार्जेस्ट फाइलम कौन है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अगर मैं बात करूं, ये तो सबसे बड़ा फाइलम होता है, इसके बाद होता है सबसे बड़ा मोलस्का, उसके बाद होता है एनिलीडा। जो आपने एनिलीडा अभी इससे पहले दोस्तों देखा था वो थर्ड नंबर पे आता है, ठीक है। सेकंड नंबर पे कौन सा आता है दोस्तों? मोलस्का, ठीक है। चलिए दोस्तों लार्जेस्ट नंबर ये तो हमने देख लिया, बायलैटरली सिमेट्रिकल ट्राइब्लास्टिक एंड यहाँ पे मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी, सेम वही है दोस्तों, कोई डिफरेंस नहीं है। Body is divided into three parts. इसमें दोस्तों तीन पार्ट आपको देखने को मिलते हैं। एक शरीर में दोस्तों आपको तीन पार्ट में इसको बांटा जाता है। एक तो हेड होता है, थोरेक्स होता है और एब्डोमेन। क्या दोस्तों? हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन, तीन पार्ट इसमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। Head and thorax often fuse to form a cephalothorax. दोस्तों यहां पर क्या होता है, हेड और जो होता है उनका थोरेक्स वाला पार्ट, ठीक है, मतलब ये मुंडी और ये थोरेक्स वाले पार्ट होती है, ये जुड़ी होती है और वो क्या बनाती है, सेफलाथोरेक्स बनाती है, ठीक है। Exoskeleton is present and made up of cuticle. दोस्तों इसमें एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होते हैं। Body cavity is haemo haemocoel and filled with blood, ठीक है, ओपन सर्कुलेटरी। दोस्तों इसमें देखिए पिछले बार हमने दोस्तों अभी क्या देखा था, यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एनिलीडा में, आपने देखा था यहाँ पे क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिल रहा था, जबकि दोस्तों ऑर्थोपोडा में कैसा है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट है, ये याद रखिएगा। Excretory organ are green gland, coxal gland और मेलाफिजियन ट्यूबुल्स। दोस्तों इसका मतलब है कि एनिलीडा में, सॉरी ऑर्थोपोडा में आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे एक्सक्रीटरी सिस्टम मिलेगा, जबकि दोस्तों एनिलीडा में नहीं था, ठीक है, ना ही नाइडेरिया में था, ये याद रखिएगा। चले आगे। <clears throat> चलिए, तो आपके सामने दोस्तों ये डायग्राम है, आप देख पाओगे, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने दोस्तों यहाँ पे मछली है, जो प्रॉन मछली जिसको कहते हो, झींगा आप जिसको कहते हो, प्रॉन मछली, ठीक है। फिर यहाँ पे स्कॉर्पियन जिसको आप लोग क्या कहते हो, स्कॉर्पियन क्या क्या कहते हो दोस्तों, जल्दी से बताइए, बिच्छू, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों स्पाइडर, मकड़ी हो गई। फिर आपके यहाँ पे कॉकरोच, कॉकरोच किसका एग्जाम्पल है, ऑर्थोपोडा का एग्जाम्पल है। हाउस फ्लाई है दोस्तों, मक्खी, ठीक है। फिर उसके बाद बटरफ्लाई, तितली, ये सारे एग्जाम्पल हैं किसके दोस्तों, ये एग्जाम्पल हैं सारे के सारे ऑर्थोपोडा के। किसके दोस्तों, ऑर्थोपोडा के। अब आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि बताइए स्पाइडर किसका एग्जाम्पल है, तो ऑर्थोपोडा का है। या फिर आपको पूछेंगे प्रॉन जिसको झींगा हम लोग कहते हैं, वो दोस्तों किसका एग्जाम्पल है, वो भी ऑर्थोपोडा का है, ठीक है। इस तरीके के सवाल देखने को आपको देखने को मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले उस पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं यहां पर कि डेली लाइव सेशंस होते हैं दोस्तों यहां पर RRB ALP का, ठीक है। डेली लाइव क्लासेस होते हैं किस चैनल पे दोस्तों, Supercoaching AE JE By Testbook पे, ठीक है। तो आप यहां पर जुड़ सकते हो मेरे साथ, शाम को पांच बजे से क्लास होती है शुरू, ठीक है, जहां पे हम लोग साइंस करते हैं। जस्ट मेरे क्लास के बाद दोस्तों नेहा मैम की क्लास होती है छह बजे, जहां पर आप रीजनिंग कर सकते हो। और दोस्तों सात बजे जो होती है वो होती है दोस्तों मैथ्स की क्लास, जहां पर हिमांशु सर क्लास लेते हैं। और इन क्लासेस को आप क्या कर सकते हो, अटेम्प्ट कर सकते हो और अपनी एएलपी की तैयारी को कंटिन्यू रख सकते हो। ये सारी की सारी यूट्यूब पे अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी भाई इसमें देना लेना नहीं है। आपको आना है, क्लास अटेम्प्ट करना है, क्वेश्चंस लगाने हैं, सीखना है और अपने एग्जाम में मचाना है, ठीक है। तो ये दोस्तों क्लासेस हैं, टाइमिंग मैंने आपको बता दी पांच छह सात कंटिन्यूअसली दोस्तों एक यहाँ पर सीरीज की तरह आपकी क्लासेस चलती है, ठीक है। चलिए अब बढ़ेंगे मोलस्का पे दोस्तों, मोलस्का पे बढ़ते हैं। मोलस्का दोस्तों ये सेकंड लार्जेस्ट है फाइलम। क्या दोस्तों, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है। कैसा दोस्तों, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है, ये याद रखिएगा। आपसे पूछा जाएगा लार्जेस्ट, तब आपका आंसर होना चाहिए आर्थ्रोपोडा। सेकंड लार्जेस्ट बोलेगा तो मोलस्का होना चाहिए, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहां पर अगर हम बात करते हैं आखिर मोलस्का होता क्या है, तो दोस्तों ये याद रखिएगा सॉफ्ट, बड़े दोस्तों ये आ, कोमल होते हैं, ठीक है, सॉफ्ट होते हैं, मुलायम होते हैं, ये याद रखिएगा। Unsegmented body and the body is covered by a fleshy fleshy fold. दोस्तों फ्लैशी फोल्ड, दोस्तों इनकी बॉडी जो होती है फ्लैशी फोल्ड से कवर्ड होती है। आपने उसको देखा है दोस्तों, जिसे हिंदी में जोंक कहते हो, जो खू, दोस्तों खून चूस लेता है, राइट, ठीक है। तो दोस्तों उसके ऊपर एक कवर देखा होगा, ये देखिए कवर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। Fleshy fold of the body wall called mantle, इसको दोस्तों मेंटल कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों इसको, मेंटल कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर जो बॉडी होती है दोस्तों बड़ी मुलायम सी होती है, आपने देखा होगा जोंक उसकी जो बॉडी होती है बड़ी पिलपिली सी, मतलब पिलपिली मतलब मुलायम होती है ना, सॉफ्ट होती है, ठीक है।
Have one और टू क्लेरिशियस सेल, ठीक है। गिल्स और pulmonary chambers are present for respiration, इनके अंदर दोस्तों गिल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, पल्मोनरी चैम्बर्स होते हैं जिसके थ्रू दोस्तों ये क्या कर सकते हैं, श्वसन तंत्र इनका काम करता है, ठीक है। चलिए, haemocyanin the copper containing respiratory pigment is dissolved in the plasma, ठीक है। इनके पास दोस्तों डाइजेस्टिव सिस्टम भी होता है, ऑब्वियस सी बात है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन भी होता है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन इज किडनी और ऑर्गन ऑफ बोजेनस और कैबर्स ऑर्गन। दोस्तों इनके अंदर एक्सक्रीटरी वाला भी पार्ट प्रेजेंट होता है मोलस्का में। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, ऑक्टोपस, ऑक्टोपस इसका एग्जाम्पल है। ये दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा गया, कई बार कि बताइए ऑक्टोपस किसका एग्जाम्पल है, तो मोलस्का का एग्जाम्पल, किसका दोस्तों, मोलस्का का, ठीक है। फिर दोस्तों यहां पर है डेंटेलियम, डेंटेलियम, डोरिस और पाइला, ठीक है। ये दोस्तों किसके एग्जाम्पल है, सारे के सारे एग्जाम्पल हैं किसके, अब मोलस्का के हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर ऑक्टोपस की बात करें, इसको डेविल फिश भी कहा जाता है। डेंटेलियम की बात करें, टस्क शेल कहते हैं इसको। डोरिस को सी लेमन, <clears throat> पाइला को एप्पल स्नेल कहा जाता है, ठीक है, स्नेल कहा जाता है। जो अभी हम बात कर रहे थे दोस्तों कि उसकी सॉरी जोंक की, इसको जोंक कहते हैं ना, इंग्लिश में कहते हैं स्नेल, है ना। तो दोस्तों इसका एग्जाम्पल है क्योंकि वो सॉफ्ट होता है। चले आगे, अब जब भी आपसे कोई सॉफ्ट वाली चीज पूछ लेगा तो आप मोलस्का की कैटेगरी में डाल सकते हैं, ठीक है। अगला स्लाइड पे बात करते हैं, यहां पर आ गया पीसेस। पीसेस का मतलब क्या है दोस्तों, फिशेस, याद रखिएगा, पीसेस मतलब फिशेस, फिशेस होते हैं, ठीक है। पीसेस का मतलब आपने देखा होगा ना, मछली, मछली पालन को क्या कहा जाता है, पिसीकल्चर कहते हैं, पिसीकल्चर, पिसीकल्चर, मछली पालन को पिसीकल्चर, वही है दोस्तों पीसेस, ठीक है, ये याद रखिएगा। दीज आर, यहाँ पे skins are moist and scaly usually, ठीक है, बिल्कुल सही बात है दोस्तों, उनके जो सरफेस होती है वो मॉइस्ट होती है, ठीक है। Respiration is taken place by gills, दोस्तों जो श्वसन तंत्र काम करता है वो गिल पे करता है। मछलियों में दोस्तों गिल्स प्रेजेंट होते हैं, आपने देखा होगा बचपन में मछली तो खूब बनाई होगी, अब मछली तो बनती नहीं है लेकिन फिर भी बनाने की कोशिश करते हैं। ये कुछ मछली होती है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसे गिल्स दिखेंगे बहुत सारे, ठीक है, ये आंख हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से मछली आपको देखने को मिलती है। तो ये गिल्स यहाँ पर लगे होते हैं, ठीक है। गिल्स से दोस्तों ये क्या करता है, अपना श्वसन मतलब सांस लेता है, ठीक है। चले आगे, चलिए, the heart is two chamber. अब देखिए दोस्तों मछलियों में कितने दो चैम्बर होते हैं, अपन ने पढ़े थे जब आपने रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ रहे थे तो हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि फिश जो होती है उसमें दोस्तों दो चैम्बर होते हैं हृदय में, ठीक है। जो रेप्टाइल्स होते हैं, क्या दोस्तों रेप्टाइल्स होते हैं, उनमें दोस्तों तीन चैम्बर होते हैं, ठीक है। और दोस्तों मैमल्स में, किसमें दोस्तों, मैमल्स और बर्ड में, किसमें दोस्तों, मैमल्स में और बर्ड्स में कितने चैम्बर होते हैं दोस्तों, इसमें होते हैं चार चैम्बर। कितने दोस्तों, चार चैम्बर, ठीक है। तो यहां पर वही कहा गया दोस्तों कि इसमें आपको दो चैम्बर देखने को मिलता है, ठीक है, दो चैम्बर। चलें, द बॉडी इज स्ट्रीमलाइन, ठीक है। Sense organ are functional in water. देखिए दोस्तों इनके सेंस ऑर्गन जो होते हैं वो पानी में ज्यादा काम करते हैं, ठीक है, एज कंपेयर टू द बाहर। जैसे आप मछली को बाहर लाओ तो दोस्तों एकदम बेहोशी की हालत में हो जाती है, ठीक है। उसके सेंस ऑर्गन जो है वो काम करना बंद कर देते हैं, मतलब कम हो जाते हैं, ठीक है। अगर वही पानी में होगा तो ये सेंस अच्छे से कर पाता है। पानी में दोस्तों अगर मछली है, आप दोस्तों हाथ डालो पानी में, उसको तुरंत सेंस हो जाता है कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है, है ना। चले, अब एग्जाम्पल में क्या है, लेबियो जिसको हम इंडियन कार्प कहते हैं, sea horse, dog fish, cattle fish, gambusia, electric ray, saw fish. मतलब कुल मिला के पूरी की पूरी मछलियां जो हमने बात की वो पीसेस में आएंगी, ठीक है। फिश इसलिए हमने पहले इसको कह दिया था कि ये फिशेस कैटेगरी है। चले, बहुत बढ़िया। चलिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये तो हो गया पीसेस। अब आता है दोस्तों एवीज। एवीज क्या होता है, बर्ड। एवीज जैसी आप देखो बर्ड कह देना, क्या दोस्तों, बर्ड, ठीक है, बर्ड। अब बर्ड दोस्तों क्या करता है, सांस लेता है, बिल्कुल बात सही है। Air breathing, oviparous, warm blooded, और दोस्तों जैसे ये वार्म ब्लडेड होते हैं। मैमल्स जो है तो दोस्तों वार्म ब्लडेड। अब देखिए कोल्ड ब्लडेड कौन होते हैं दोस्तों, एग्जाम्पल के तौर पे मैं याद करने का तरीका एक बता देता हूँ। जो भी पानी में रहे ना, ठंडे में रहे, वो कोल्ड ब्लडेड। जैसे हम लोग पानी में रहना ज्यादा पसंद नहीं करते, भाई कितनी देर रहोगे, आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा, उसके बाद थोड़ी रहोगे दिन भर, है ना। तो वो हम लोग कैसे वार्म ब्लडेड हैं, गर्म खून है। कहते हैं ना बहुत बार लड़ाई हो जाती है, कहते हैं कि गर्म खून का लड़का है, गर्म खून मतलब वार्म ब्लडेड है, ठीक है, ये याद रखेगा। कोल्ड ब्लडेड कैसा है दोस्तों, स्नेक। स्नेक क्या करता है, पानी में भी रह सकता है, ठंडी जगह पर रहता है, कोल्ड ब्लडेड है वो, ठीक है। Frog cold blooded, fish cold blooded, ठीक है, ये याद रखेगा, ऐसे याद रख सकते हैं। चलिए, feather is seen in their body, सीधी सी बात है, पंख देखने को मिलता है, फेदर वही बात कर रहा है। Fore limbs are modified as wings, जो फोर लिम्स होते हैं मतलब हाथ जो होते हैं, अभी हमारे लिम्स नहीं है, उनके फोर लिम्स जो होते हैं दोस्तों वो किसका काम करते हैं, पंख का काम करते हैं, विंग्स का। और स्किन इज ड्राई, डिवॉइड और ग्लैंड, ठीक है। डू नॉट हैव टीथ, इनके अंदर दोस्तों दांत नहीं होते, सीधी सी बात है। एंड हैव बीक्स, बीक्स मतलब चोंच, इनकी चोंच होती है। Four chambered heart is seen, दोस्तों चार चैम्बर, अभी हमने बात की थी कि जो बर्ड होते हैं, चिड़िया होती है, उसके अंदर दोस्तों चार चैम्बर देखने को मिलते हैं, मैमल्स में भी चार चैम्बर होते हैं। Lungs is present for respiration, इनके में लंग्स प्रेजेंट होते हैं दोस्तों, ये याद रखिएगा। जबकि मछलियों में क्या थे, गिल्स प्रेजेंट थे, ठीक है। अब देखिए फ्रॉग्स में क्या होता है, जो एम्फीबियन होते हैं ना दोस्तों फ्रॉग्स, इनके अंदर दोस्तों लंग्स भी होता है और स्किन, और ये दोनों से सांस ले सकते हैं, लंग्स और स्किन दोनों से सांस ले सकते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। यूरिनरी ब्लैडर इज एब्सेंट, इनके में दोस्तों बर्ड में यूरिनरी ब्लैडर नहीं होगी। Only one ovary is found in female individual, दोस्तों एक ओवरी सिर्फ पाई जाती है फीमेल में। जबकि दोस्तों अगर हम बात करें मैमल की, मैमल में दोस्तों अगर हम बात करें ह्यूमंस की, ह्यूमंस में दोस्तों जो फीमेल्स होती हैं उनमें ओवरी दोस्तों दो पाई जाती है, ठीक है। जबकि दोस्तों यहाँ पे बर्ड में जो है one ovary is found in female individual, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, कोर्वस जिसको आप लोग क्रो कहते हैं, कौवा, ईमू, कीवी, पिकॉक, स्पैरो और एटसेट्रा। मतलब गौरैया, मोर, कीवी जो है दोस्तों ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल होंगे, ये एग्जाम्पल होंगे किसके, एवीज के, मतलब बर्ड, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये दोस्तों आप एग्जाम्पल में पिजन और नेफ्रॉन दोनों यहाँ पर डायग्राम में आपको दिख रहे हैं, ठीक है, याद रहेगा, भूलिएगा मत। क्या इंपॉर्टेंट है, चार चैम्बर होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और दोस्तों ये पूछा जाता है कि आ, इसमें क्या होता है कि ओवरी कितनी होती है, तो दोस्तों ओवरी याद रखिएगा। अगर आपको दोस्तों ये सारे नाम दे देगा और पूछेगा किसका एग्जाम्पल है, तो एवीज का एग्जाम्पल है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं दोस्तों, कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर देखते हैं कितने लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर देंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन दोस्तों, animals from class dash are warm blooded animals. लीजिए दोस्तों, वर्ग डैश के जंतु समतापी जंतु होते हैं, कौन से? एवी, स्पीसीज, रेप्टाइल और एम्फीबिया। सभी लोग बताइए। यहाँ पे कह रहे सर एवीज होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर एवीज करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा? सभी लोग बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी से। तो यहाँ पे सभी एवीज एवीज जो कह रहे हैं दोस्तों, जितने लोगों ने एवीज कहा है उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अभी मैंने आपको एग्जाम मतलब तैयार जैसे कैसे याद कर सकते हो वो मैंने आपको बताया, ठीक है। यहाँ पे जितने भी लोग पानी में होंगे, ठीक है, पानी में वो कैसे होंगे? Cold blooded. Very good Krish, Pragya, TV Ravi, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं पीसेस। पीसेस मतलब फिश, पानी में रहता है, बिल्कुल रहता है। रेप्टाइल, रेप्टाइल तो ये भी दोस्तों पानी में रहता है, बिल्कुल रहता है। क्रोकोडाइल एग्जाम्पल है दोस्तों, क्रोकोडाइल पानी में रहता है। एम्फीबिया, एम्फीबिया मतलब फ्रॉग, फ्रॉग है ना, फ्रॉग एम्फीबिया है ना, ये तीनों के तीनों पानी में रहते हैं। एवीज पानी में नहीं रहता, राइट। तो दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे हम याद कर सकते हैं, एवीज जो होगा ये वार्म ब्लडेड हो जाएगा। ये सारे के सारे कैसे दोस्तों? कोल्ड ब्लडेड है, ठंडे खून वाले हैं ना, ठंडे खून। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, identify the cold blooded animal. दोस्तों ठंडे खून वाले जानवर की पहचान कीजिए, कौन होंगे? एलिफेंट, ह्यूमन, डॉग और स्नेक। देखिए दोस्तों जो अपन ने याद करने का तरीका ढूंढा है ना, उससे और दोस्तों एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा अगर आप सही तरीके से लगाओगे। वेरी गुड पप्पू, खिलाड़ी, रीति, राधेश्याम, लोबजैंग, बहुत बढ़िया। दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? स्नेक करेक्ट आंसर। क्या होगा दोस्तों? स्नेक यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ये किसका एग्जांपल दोस्तों? ये कोल्ड ब्लडेड का है। बाकी दोस्तों ये सारे के सारे कैसे हैं? वार्म ब्लडेड है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is the largest group of animals. निम्नलिखित में से कौन पशुओं का सबसे बड़ा समूह है? क्या वो नेमाटोडा है, आर्थ्रोपोडा है, मोलस्का है या फिर पोरीफेरा है? जल्दी से बताइए दोस्तों सबसे ज्यादा स्पीसीज किसमें पाए जाते हैं? खिलाड़ी कह रहे सर बी होना चाहिए, टीवी रवि कह रहे सर बी होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? पप्पू भी कह रहे सर बी होना चाहिए, राधे श्याम बहुत बढ़िया, वेरी गुड। दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आर्थ्रोपोडा करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों इसमें मिलियन ऑफ स्पीसीज दोस्तों इसके अंतर्गत आते हैं। इसका एग्जाम्पल हमने देखा था दोस्तों, चाहे बटरफ्लाई ले लो, ठीक है, बटरफ्लाई ले लो, हाउस फ्लाई ले लो, ठीक है, हाउस फ्लाई, ये सब दोस्तों जितने भी यहाँ पर इंसेक्ट हैं, कीड़े वगैरह हैं, वो इसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, dash is the second largest animal phylum. दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा पशु संघ कौन सा है? क्या वो मोलस्का है, कोडेटा है, या फिर कोलमेट्स है, या फिर एनिलीडा है? दोस्तों सबसे बड़ा तो हमने बता दिया दोस्तों। अब यहाँ पे पूछा गया दूसरे नंबर का सबसे बड़ा कौन सा है।
खिलाड़ी कह रहे सर ए, प्रज्ञा कह रहे सर वन, टीवी रवि भी वन के साथ जा रहे, पप्पू कह रहे सर टू, ओके, रीति कह रहे सर ए होना चाहिए, क्रिश कह रहे हैं सर वन होना चाहिए। बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग वन ऑप्शन कह रहे हैं मोलस्का, वो करेक्ट आंसर होगा। अब एक चीज याद रखिएगा, मोलस्का हमेशा कैसे होते हैं? सॉफ्ट होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? सॉफ्ट, ठीक है, और सॉफ्ट होते हैं दोस्तों, इसलिए इसका एग्जाम्पल क्या है दोस्तों? ऑक्टोपस है। ऑक्टोपस सॉफ्ट होता है ना दोस्तों, कभी टच किया ऑक्टोपस को? ठीक है, ऑक्टोपस को कभी टच करिएगा, बहुत सॉफ्ट होता है ना। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is not a multi cellular animal. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन बहुकोशिकी जीव नहीं है? अमीबा, कैट, ह्यूमन, हॉर्स। कौन सा दोस्तों बहुकोशिकी नहीं है, ये आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताइए। यहां पर खिलाड़ी कह रहे सर ए, पप्पू ए के साथ, सरीना कह रहे सर वन होना चाहिए, खिलाड़ी कह रहे sir again one, okay, Pragya भी वन के साथ, रीति वन के साथ। तो दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं सर वन वन वन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अमीबा दोस्तों ये होता है यूनिसेलुलर। कैसा दोस्तों? एक सेल का होता है ना दोस्तों, यूनिसेलुलर है, ठीक है, या असेलुलर कहा जाता है, ये याद रखेंगे, ठीक है। बाकी दोस्तों मल्टी सेलुलर हैं, ठीक है, हम ह्यूमंस तो वैसे भी मल्टी सेलुलर है, बहुत सारे सेल्स हैं अपनी बॉडी में, ठीक है, कैट भी और हॉर्स भी, ठीक है, मल्टी सेलुलर। अगला question, organism with pores on their bodies are grouped under. दोस्तों शरीर पर छिद्र युक्त जीवों का स, को संघ अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है, किसमें किया जाता है? एनिलिडा, नेमोटोटा, कोलेंट्रेटा या फिर पोरीफेरा। जल्दी से बताइए किसमें छेद देखने को मिलते हैं। यहां पर पप्पू कह रहे सर टू होना चाहिए, सरीना कह रहे सर फोर होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, सभी लोग फटाफट से बताएंगे, ठीक है। तो दोस्तों हमने शुरू में ही बात की थी, सबसे पहले उसी को पढ़ा था। यस, यहाँ पे प्रज्ञा का करेक्ट आंसर है, लोबजैंग का करेक्ट आंसर है। दोस्तों सबसे पहले डाउट है, प्रज्ञा कह रहे नहीं, चलिए कोई बात नहीं, अगर डी जितने लोग कह रहे दोस्तों उनका करेक्ट आंसर होगा। हमने दोस्तों पोरीफेरा में सबसे पहला पॉइंट ही यही पढ़ा था कि उसमें पोर्स होते हैं, हमने कहा था छिद्र होते हैं, ठीक है, छेद होते हैं, तो यहाँ पे पोरीफेरा करेक्ट आंसर होगा। जितने लोगों ने फोर कहा है उनका करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल, which group of animals are exclusively free living marine animals. दोस्तों यहां पर जानवरों का कौन सा समूह विशेष रूप से मुक्त रहने वाले समुद्री जानवर है? कौन दोस्तों? ऑर्थोपोडा, एक्नोडर्मेटा, मोलस्का और नेमाटोड। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन से हैं जानवर यहाँ पे, सभी लोग फटाफट से बताएंगे। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करते हुए चलेंगे, फटाफट बताइए। यहाँ पे प्रज्ञा कह रहे सर सी होना चाहिए, राधेश्याम बी के साथ। अच्छा, तो अभी दोस्तों सिर्फ एक ही लोग का करेक्ट आया है, राधेश्याम बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं, रीति ने करेक्ट आंसर दे दिया है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों एक्नोडर्मेटा। क्या होगा? एक्नोडर्मेटा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, dash is the most intelligent mammal on the earth. दोस्तों डैश पृथ्वी पर सबसे बुद्धिमान स्तनधारी है, कौन? हिप्पोपोटामस, डॉग, डॉल्फिन और डियर। सबसे ज्यादा दोस्तों होशियार कौन होता है?
भैया ये अपने दिमाग का दस प्रतिशत, आपको पता है ह्यूमन जो है वो अपने दिमाग का सिर्फ एक प्रतिशत यूज करते हैं, ठीक है, तो इतने इंटेलिजेंट हैं। और डॉल्फिन दोस्तों अपने दिमाग का अप्रोक्सीमेटली दोस्तों यहाँ पे टेन प्रतिशत यूज कर लेता है, ठीक है। प्रज्ञा कह रहे सर डॉल्फिन डॉल्फिन, तो दोस्तों डॉल्फिन बहुत होशियार है, ठीक है। चले आगे, चलिए लोबजंग बहुत बढ़िया, प्रज्ञा पप्पू बहुत बढ़िया, क्रिश वेरी गुड, राधेश्याम। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following living organism gives birth to less developed children? इनमें से कौन सा जीवित जीव यहां पर अपरी अपरिपक्व बच्चों को जन्म देता है? प्लेटिपस, कंगारू, बैट और कैट। दोस्तों मतलब पूरी तरीके से ना उसका बच्चा डायरेक्टली जन्म नहीं लेता है, वो दोस्तों धीरे धीरे करके जन्म लेता है। लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं sir option number two two kangaroo kangaroo, तो दोस्तों यहाँ पे कंगारू करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों आपने देखा होगा कंगारू के जस्ट स्टोमक पे एक थैला लगा होता है, ठीक है, उसमें दोस्तों उसका बेबी जो है जन्म लेता है, ठीक है। वो फुल्ली तरीके से डेवलप्ड नहीं रहता, जब डेवलप्ड होता है तब वो थैले से बाहर आता है, ठीक है। तो यहाँ पे यही कहा गया दोस्तों लेस डेवलप्ड चिल्ड्रन, पूरी तरीके से मतलब डेवलप्ड नहीं है, ठीक है। कंगारू यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, what is the common name of Periplaneta americana? दोस्तों यहाँ पे पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना का सामान्य नाम क्या है? देखिए दोस्तों अब एग्जामिनर को दोस्तों बहुत जब ज्यादा परेशान करना होता है ना बच्चों को, तब वो ऐसे ऑप्शन देते हैं, क्योंकि दोस्तों उसको पता है साइंटिफिक नेम बच्चे याद जल्दी नहीं करते हैं, तो वो इस तरीके के देगा, American frog, American cockroach, American flatworm और अमेरिकन अर्थक्वेक। जल्दी से बताइए। यहाँ पे सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं खिलाड़ी, ओके, मतलब कहना चाह रहे हैं सर अमेरिकन फ्लैटवॉर्म होना चाहिए। प्रज्ञा भी सी के साथ, राधे श्याम भी सी के साथ, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, सभी लोग बताएंगे। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं sir option number C C, उनका गलत होगा दोस्तों, यहाँ पर होगा अमेरिकन कॉकरोच। क्या दोस्तों अमेरिकन कॉकरोच को कहा जाता है पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, dash is the tallest animal of the world. दोस्तों डैश दुनिया का सबसे ऊंचे पशु में से आ, दोस्तों जाना जाता है। Blue whale, giraffe, southern elephant seal और ब्राउन बियर्स। जल्दी से बताइए दोस्तों, ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें तो आप गलती नहीं करोगे, ठीक है। यहाँ पे खिलाड़ी कह रहे सर बी, टीवी रवि कह रहे सर बी होना चाहिए, सरीना कह रहे सर बी, प्रज्ञा बी के साथ जा रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जिराफ हो जाएगा दोस्तों, giraffe is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, which of the following has white blood? दोस्तों निम्नलिखित में से किसका रक्त सफेद है, ये दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, प्रीवियस ईयर का है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। लिजार्ड, कॉकरोच, हाउस बग या फिर मॉस्किटो, छिपकली, तिलचट्टा, हाउस बग या फिर मच्छर, जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर बी अगेन खिलाड़ी कह रहे, टीवी रवि भी बी के साथ, राधेश्याम, प्रज्ञा, रीति, सभी लोग बी के साथ जा रहे हैं दोस्तों, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे कॉकरोच जो है दोस्तों करेक्ट आंसर होगा, उसमें दोस्तों व्हाइट ब्लड आपको देखने को मिलता है, ना कि रेड ब्लड, ठीक है। चले आगे, वेरी गुड क्रिश। अगला क्वेश्चन में बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल, prawns butterflies belongs to the same phylum because of the presence of dash. दोस्तों झींगे और तितलियां डैश की उपस्थिति के कारण एक ही फाइलम से संबंधित हैं। क्या वो बायलैटरल सिमेट्री है, जॉइंटेड लेग है, एंटीना है इनमें, या सेगमेंटेड बॉडी की वजह से? किसकी वजह से? द्विपक्षीय समिति की वजह से, संयुक्त पैर, एंटीना या फिर खंडित शरीर। यहाँ पे कह रहे sir B option jointed leg, jointed leg कह रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जॉइंटेड लेग। इनके दोस्तों जो पैर होते हैं वो जॉइंटेड होते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, the function of gills in the fish is to. दोस्तों मछली में क्लोम का कार्य क्या होता है, जिसको हम लोग गिल्स भी कहते हैं। Take in oxygen from air, absorb nutrients present in water, absorb dissolved oxygen from water या एक्सक्रीट वेस्ट इनटू वाटर। जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पर कह रहे हैं sir C option, C option, कुछ लोग कह रहे हैं सर ए ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन। देखिए मछली दोस्तों एयर से कैसे लेगी हवा, वो तो पानी में रहती है दिन भर, ठीक है, तो एयर से कैसे ले सकती है ऑक्सीजन? ऑक्सीजन वो पानी से ही लेगी ना, जो डिसॉल्व ऑक्सीजन है पानी में उसी से लेगी। तभी तो कहते हैं दोस्तों जो अपने घर में एक्वेरियम रखते हैं, जो भी रखा होगा जिन्होंने भी, उनको कहा जाता है कि कुछ समय के बाद पानी बदल देना। क्यों पानी बदल देना भैया? जो डिसॉल्व ऑक्सीजन है वो यूज कर लेगी, उसमें ऑक्सीजन बचेगा नहीं तो फिर क्या करेगा, तो फिर बदल लो पानी को, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। चले आगे, चले अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, the blood sucking animal are called. दोस्तों खून चूसने वाले जानवरों को क्या कहते हैं? ओमनिवोरस, हर्बीवोरस, सैंगीवोरस या दोस्तों यहाँ पे कार्निवोरस। जल्दी से बताइए दोस्तों, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए। यहाँ पे कह रहे sir C option, C option. चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा दोस्तों अब यहाँ पे सवाल आता है कि हर्बीवोरस क्या होते हैं। हर्बीवोरस दोस्तों वेजिटेरियन, मतलब जो प्लांट वगैरह खाएं, है ना दोस्तों। ओमनीवोरस और कार्निवोरस, ठीक है। कार्निवोरस क्या है दोस्तों? कार्निवोरस जो है दोस्तों नॉन वेजिटेरियन, ठीक है, जो सिर्फ मांस मच्छी खाएं, नॉन वेजिटेरियन, ऐसे याद करिए। ये वेजिटेरियन है, ये नॉन वेजिटेरियन है। और दोस्तों ये ओमनीवोरस जो है ना, ये दोनों हैं, ये दोनों खाए लेगा भाई, वेजिटेरियन भी है और नॉन वेजिटेरियन भी है, ठीक है, याद रखेंगे। चले आगे बढ़ते दोस्तों अगले सवाल के लिए, लेकिन उससे पहले दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट क्या करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, which of the following is a nocturnal animal. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा निशाचर जानवर है? हैमस्टर, बैट, पोर्क्यूपाइन और म्यूरिड। मतलब नॉक्टर्नल मतलब दोस्तों जिसको रात में ही दिखाई दे, है ना। चले बी ऑप्शन, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? यहाँ पे सब लोग बी बी, तो दोस्तों यहाँ पर बैट करेक्ट आंसर होगा, चमगादड़ करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चले बहुत बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, dash is the largest phylum of Animalia which includes insect. दोस्तों ये हमने किया हुआ था, बट फिर से एक बार आपके सामने सवाल आ चुका है। डैश एनिमेलिया की सबसे बड़ा दोस्तों जाति है जिसमें कीड़े शामिल हैं, पोरीफेरा, एनिलेडा, मोलस्का और ऑर्थोपोडा। जल्दी से बताइए। Four option Pappu, Radheshyam, Krish, okay. बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे फोर होगा या फिर नहीं होगा, जल्दी से बताइए। ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे सर होना चाहिए, बहुत बढ़िया। ऑर्थोपोडा, ऑर्थोपोडा, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑर्थोपोडा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, what is the connecting link between animal and plant cell. दोस्तों पशु और पौधे के बीच यहाँ पे जुड़ने वाली कड़ी कौन सी है? क्या वो अमीबा है, यूग्लेना है, प्लास्मोडियम है और पैरामीशियम है? जल्दी से बताइए कौन है जो थोड़ा सा पेड़ मतलब प्लांट की तरह भी वर्क करता है, थोड़ा एनिमल की तरह भी, मतलब बीच की कड़ी है वो। यहाँ पे खिलाड़ी कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों बी बी ऑप्शन जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अच्छा दोस्तों, यूग्लीना दिखता कैसा है दोस्तों? यूग्लीना कुछ इस प्रकार का दिखता है, ठीक है। थोड़ा सा उतने अच्छे से नहीं बन पा रहा है, यहां से ऐसे कुछ एक टेल जैसे निकली होती है, ठीक है। यूग्लीना कुछ इस प्रकार का दिखता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, butterflies belongs to which animal phylum. दोस्तों तितलियां किस पशु संघ से संबंधित है? क्लोरोडेटा, एनिलिडा, ब्रायोजिया या फिर ऑर्थोपोडा? जल्दी बताइए तितली किसको बिलोंग करती है? हमने देखा था बटरफ्लाई दोस्तों, यहाँ पे जब हम पढ़ रहे थे तो पूछा गया है बटरफ्लाई किसको बिलोंग करती है, ये आपको बताना है। फोर फोर फोर, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑर्थोपोडा। ऑब्वियस सी बात है, जितने भी इंसेक्ट होंगे, मक्खियां वगैरह, तितलियां वगैरह, वो ऑर्थोपोडा को बिलोंग करती है, ठीक है। अगला question, which is the fastest land animal. दोस्तों जमीन पर सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? क्या वो चीता है, डियर है, टाइगर है और हाइना है? जल्दी से बताइए फटाफट से, कौन सा है दोस्तों? ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं क्रिश, सरीना, खिलाड़ी, रिति, पप्पू, पप्पू कह रहे सर थ्री, प्रज्ञा वन, ओके। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चीता यहाँ पर करेक्ट आंसर। क्या होगा दोस्तों? चीता यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की तरफ। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर हम लोग ने एनिमल किंगडम किया है। अब दोस्तों बायो में सिर्फ एक ही चैप्टर बचा है और वो बचा है प्लांट किंगडम। इससे पहले दोस्तों हम लोगों ने सारे वो कर लिए क्लासेस जो इंपॉर्टेंट थे। एक दोस्तों क्लास जरूर हम करेंगे जहां पर हम लोग दोस्तों डिसीज और विटामिन भी करेंगे, जिससे आपके एग्जाम में अगर वो आता है तो आप वो उसको भी कवर कर ले, ठीक है। और दोस्तों हाँ, इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी दोस्तों? इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे आपको क्या करना है, at the rate Gaurav sir Testbook आपको सर्च करना है, ठीक है। वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेंगे, या फिर इसको दोस्तों स्कैन कर सकते हैं या डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं गौरव मौर्य सर टेस्टबुक, ठीक है। मैं आपको दोस्तों लिंक दे देता हूं जिससे आप उस लिंक से आसानी से जुड़ सकते हो। लाइव चैट पे दे दे रहा हूं और दोस्तों मैं उसको चैट पर भी मतलब कमेंट बॉक्स में भी मेंशन कर दूंगा, ठीक है।
चलिए, तो ये रहा दोस्तों आप लोगों के लिए लिंक। तो इस सेशन को फिर यहीं पे करेंगे समाप्त। अगर सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन जो है दोस्तों वो अप टू डेट मिले, ठीक है, जिससे आप लेट ना हो क्लास में। तो फिर मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ रात को 11 बजे से 1 बजे दोस्तों, जहां पर हम करेंगे जीके का जगराता सिर्फ और सिर्फ on Testbook super coaching channel पर। तो चलिए तब तक के लिए दीजिए विदा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।